हाज जी शुरू करें आज एलेक्शन कमिशिन अफ इंडिया ने मेरी एक प्रेस कॉंफरेंस पर मुझे नोटेस भीजा ये भारतिय जनता पार्टी की चार अपरेल की एक शिकायद पर आधारित है तो चार अपरेल को भारतिय जनता पार्टी शिकायद करती है पाँच अपरेल को 11 बज के 15 मिनट पर सभी न्यूस चैनल पर फ्लैश होता है कि Election Commission of India ने आम आद्वी पाटी की नेता आतिशी को नोटिस भेजा हर चैनल पर ये न्यूस चलने के बाद 11 बज के 15 मिनट पर ये न्यूस टीवी पर चलती है और उसके आदा घंटा बाद 11 बज के 45 मिनट पर मुझे आक्चुली नोटिस मिलता है नोटिस मुझे इमेल किया जाता है इसका मतलब Election Commission of India के नोटिस की खबर पहले भारतिय जनता पार्टी मीडिया में प्लांड करती है उसके बाद Election Commission of India नोटिस देती है आज मैं इस देश की Election Commission से पूछना चाहती हूँ क्या आप भारतिय जनता पार्टी का एक अनुशांगिक संगठन बन गए है जब Enforcement Directorate Modern Code of Conduct लगने के बाद एक सिटिंग चीफ मिनिस्टर एक opposition के प्रमुख चेहरे देश की छे national parties में से एक के national convener को गिरफतार करती है तो क्या Election Commission ED को नोटिस भेजती है जब Income Tax Department देश की एक बड़ी opposition party Congress party का bank account seal करती है तो क्या Election Commission Income Tax Department को नोटिस भेजती है जब Income Tax Department CPI CPM को बरसों पुरानी उनकी filing के बारे में उनकी returns के बारे में चुनाव की घोशना के बाद नोटिस भेजती है तो क्या Election Commission केंद्र सरकार की Income Tax Department को नोटिस भेजती है Election Commission of India की आँखों के सामने केंद्र सरकार भारतिय जनता party शासित केंद्र सरकार CBI का ED का Income Tax Department का खुले आम मिस्यूज कर रही है election से पहले Election Commission of India विपक्ष की जहाँ पे सरकारी है वहाँ पे Chief Secretary बदल देती है Home Secretary बदल देती है DGP Police बदल देती है लेकिन जब विपक्ष के नेता इंडिया गडवंदन के नेता Election Commission के पास जाते हैं और ये डिमांड करते हैं कि चुनाव तक इंटेरिम तोर पर Income Tax Department, CBI, ED के डिरेक्टर्स को बदला जाए तो Election Commission कुछ नहीं करता चुनाव की घोशना के बाद Income Tax Department, आमादनी पार्टी के विधायक और नेता गुलाब सिंग के घर पर रेड करती है आमादनी पार्टी उसकी शिकायत करती है आमादनी पार्टी मिलने का टाइम मांगती है Election Commission, कोई आक्शन नहीं लेता Election Commission 23 मार्च को हमने गुलाब सिंग के घर पर हुई रेड को लेकर Election Commission से टाइम मांगा 23 मार्च से आज 5 अप्रेल हो गया Election Commission ने हमें मिलने का टाइम नहीं दिया Election Commission ने Income Tax Department को कोई नोटिस नहीं दिया लेकिन जब भारतिय जनता पार्टी कंप्लेंट करती है तो 12 घंटे के अंदर अंदर Election Commission नोटिस भी भेजती है नोटिस भेजने से पहले भारतिय जनता पार्टी को रिपोर्ट भी करती है खबर भी चलवाती है आम आदमी पार्टी का ओफिस सील हुआ चार दिन तक लगातार आम आदमी पार्टी के ओफिस के चारों और बैरिकेड लगे रहे पुलिस ने सील करके रख दिया हमने फिर चिठ्थी भेजी हमने 26 मार्च को चिठ्थी भेजी Election Commission से टाइम मांगा कि आमने 23 मार्च को चिठ्थी लिखी थी हम फिर से 26 मार्च को चिठ्थी लिख रहे हैं कि हमारे पार्टी ओफिस को सील कर दिया गया है हमारे पार्टी के नेता नहीं पहुँच पा रहे हमारे पार्टी के कैंडिडेट नहीं पहुँच पा रहे लेकिन election commission ने time नहीं दिया, election commission ने दिल्ली पुलिस को notice नहीं दिया उसके बाद आम आदमी party में भारतिय जनता party के illegal holdings के बारे में शिकायत दिची हमने 29 मार्च को फिर एक अपरेल को आज फिर से 5 अपरेल को हमने बार बार election commission को भारतिय जनता party के model code of conduct के violations पर उनके आपत्ती जनक posters पर उनके illegal holdings पर चिट्थिया भेजी लेकिन ना 29 मार्च को ना 1st April को और आज election commission ने भारतिय जनता party को कोई notice नहीं देजाए तो आज ये देश के लिए चिंता का विशे है के election commission of India जिसकी जिसकी जिम्मेदारी है non-partisan होना जिसकी जिम्मेदारी है free and fair election करवाना जिसकी जिम्मेदारी है level playing field देना आज उस election commission की neutrality पर सवाल उठ रहा है हमने देख लिया किस तरह से इस देश की बड़ी बड़ी agencies भारतिय जनता पार्टी की केंद्र सरकार के सामने नतमस्तक हो गई है चाहे वो CBI हो चाहे वो ED हो चाहे वो income tax department हो चाहे वो state bank of India हो लेकिन आज मैं election commission से अपील करना चाहती हूँ कि आपको इस देश के सम्विधान ने एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी दी है इस देश के सम्विधान ने आपको इस देश के लोकतंत्र को बचाने की जिम्मेदारी दी है जो आज तीनो election commissioners चाहे वो राजीर कुमार जी हो चाहे वो ग्यानेश कुमार जी हो चाहे वो डॉक्टर सुकुबीर सिंग संधु हो आप टी एन सेशन जी जैसे election commissioners के उत्तर अधिकारी है आप एक ऐसे election commission को आज चला रहे हैं जिसको पूरी दुनिया देखती है जिसकी पूरी दुनिया तारीफ करती है कि भारत जैसे देश में आज तक कभी चुनाव की निश्पक्षिता पे सवाल नहीं उठा तो आज मैं election commission से अपील करना चाहती हूँ कि भारतिय जन्ता पार्टी और उनकी केंद्र सरकार के सामने नतमस तक मत होई है जिस तरह इतने सालों के बाद भी पूरा देश टी एन सेशन जी को याद करता है कि उन्होंने free and fair elections, a transparent election process, a level playing field को एक नहीं उचाहियों पे लेके गए अगर आज राजीर कुमार जी, ग्यानेश कुमार जी और सुखबीर सिंग संदू जी free and fair elections or level playing field नहीं होने देंगे तो सभी गलत कारणों से आप तीनों को पूरा देश याद करेगा, आने वाले सौसाल तक याद करेगा तैंक यू देखिए हम बिलकुर इस notice का जवाब देंगे और हम इस notice के जवाब में इलेक्शन कमिशन को उनकी neutrality, उनकी non-partisanship की क्या जिम्मेदारी है, इसको याद करवाएंगे